हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है नबील। वैसे यहाँ पर ये रहा मेरे पास में Samsung Galaxy A21s smartphone. आपको मैं इस स्मार्टफोन के इसी वीडियो में टॉप 60, जी हाँ दोस्तों 60 से ज़्यादा tips and tricks, interesting awesome features बताऊंगा। एक और बात ये है, ये वीडियो मैं बना रहा हूँ तीन साल के बाद। जी हाँ दोस्तों, ये स्मार्टफोन को लॉन्च होकर तीन साल हो चुके हैं, अब मैं वीडियो बना रहा हूं क्योंकि यहाँ पर updates वगैरह आए हैं बहुत सारे। पहले लॉन्चिंग के टाइम में एंड्रॉयड टेन था इसमें और वन you आई टू था, और अभी यही स्मार्टफोन चलता है एंड्रॉयड ट्वेल्व पर और वन you आई फोर पर। बहुत सारे इसमें न्यू फीचर्स ऐड हो चुके हैं, बहुत सारे न्यू फीचर आ चुके हैं। अगर आपके पास ये स्मार्टफोन है तो ये न्यू वाले वीडियो को ज़रूर देख लीजिए। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक और चीज़ आपको मैं बता दूं, यहाँ पर आपको फॉन्ट्स दिख रहे होंगे, मैं जैसे बात कर रहा हूँ वैसे यहाँ पर आ, लिखा हुआ दिख रहा होगा। इसको निकालने के लिए क्या करेंगे आप, ये वीडियो है, आप यहाँ पर जो डबल सी है इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ये निकल जाएंगे सबटाइटल्स। सबसे पहले फीचर की बात करते हैं। इसके लिए आपको इस फोन के सेटिंग्स में आना है, उसके बाद आप यहाँ पर आना है नीचे, यहाँ पर नोटिफिकेशन सेटिंग में हम आएंगे, यहाँ पर ब्रीफ पॉपअप सेटिंग्स में हम आएंगे। उसके बाद एड लाइटिंग स्टाइल पर आप क्लिक करके यहाँ पर एड लाइटिंग सेट कर सकते हैं, जो आपको स्टाइल अच्छा लगता है। आप यहाँ पर बहुत सारे इफेक्ट्स मिलते हैं और इसके अलावा आप कलर पर क्लिक करके यहाँ पर कलर पर क्लिक करके यहाँ पर कलर भी इसका चेंज कर सकते हैं आप। इसके अलावा आप यहाँ पर ऑटो पर सेट करेंगे इसको तो जिस एप्लीकेशन से आपको नोटिफिकेशन आता है, जो एप्लीकेशन का कलर कैसा है उसी कलर में यहाँ पर ये पॉपअप आता है। आप कलर पर क्लिक करके एक ही कलर यहाँ पर सेट करना चाहे वो आप कर सकते हैं। आप यहाँ पर जो कलर सेट करेंगे तो कोई भी ऐप से आपको नोटिफिकेशंस आते हैं तो यहाँ पर ऊपर पॉपअप आएगा कुछ इस तरह से, उस कलर का ये देख लीजिए इस तरह से पॉपअप आता है। ये आप यहाँ पर सेट करना चाहें सेट कर सकते हैं। आते हैं दोस्तों एक स्टेप बैक। उसके बाद आपके यहाँ पर कलर बाय कीवर्ड मिलता है। ये काफ़ी कमाल का फीचर है। ये क्या है आपको मैं बताऊंगा। इस सेटिंग में आपको आना है, यहाँ पर आप कीबोर्ड सेट करके रख सकते हैं इस तरह से कीवर्ड आप जो आप करना चाहें यहाँ पर कर लेना। आप यहाँ पर इस तरह से प्लस पर क्लिक करके रख लेना और इनके कलर्स भी आप यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। आपको जो कलर अच्छा लगता है उनको आप यहाँ पर सेट कर सकते हैं। अभी आपको मैसेज आता है, मैसेज आने के बाद यहाँ पर ऊपर पॉपअप आएगा ना, मैसेज आया बोलकर यहाँ पर उस पॉपअप में उस मैसेज में यहाँ पर ये जो कीवर्ड आपने यहाँ पर ऐड करके रखा है वो मैसेज में है तो वो आपको जो कलर आपने यहाँ पर सेट करके रखेंगे वो कलर में बताएगा आपको, बाकी का पूरा मैसेज एक अलग कलर में दिखेगा। आप इस तरह से बहुत सारे कीवर्ड्स आप यहाँ पर ऐड करके रख सकते हैं। आते हैं दोस्तों बैक। उसके बाद हम जैसे हम सेटिंग्स में आते हैं, इसी नोटिफिकेशन सेटिंग में आना है। उसके बाद आपको आना है इस तरह से नीचे एडवांस्ड सेटिंग्स में आपको आना है। यहाँ पर है शो नोटिफिकेशन आइकन्स, मतलब आप यहाँ पर नन करेंगे तो कोई भी एप्लीकेशन से आपको नोटिफिकेशंस आते हैं तो यहाँ पर आपको ऊपर कुछ भी नहीं दिखेगा नोटिफिकेशन की निशानी। इसके बाद आप यहाँ पर करेंगे नंबर ऑफ नोटिफिकेशंस ओनली करेंगे तो अब मान लो आपको पांच एप्लीकेशन से नोटिफिकेशंस आते हैं तो पांच बोलकर यहाँ पर ऊपर स्टेटस बार में बताएगा। और इसके बाद आप यहाँ पर करेंगे थ्री मोस्ट रिसेंट्स करेंगे तो अब मान लो आपको पांच एप्लीकेशन से नोटिफिकेशंस आते हैं, उनमें से तीन जो न्यू आए हैं नोटिफिकेशंस, उन एप्लीकेशंस के नोटिफिकेशंस यहाँ पर आपको बताएंगे। आप यहाँ पर कर सकते हैं ऑल नोटिफिकेशंस। आपको पांच एप्लीकेशन से नोटिफिकेशंस आते हैं तो यहाँ पर पांचों एप्लीकेशंस के आइकन्स यहाँ पर आपको बताएंगे ऊपर स्टेटस बार में। उन आइकन्स को देखकर आप पता कर सकते हैं इन इन एप्लीकेशन से नोटिफिकेशंस आए हैं बोलकर। इसके बाद यहाँ पर शो बैटरी परसेंटेज, ये ऑफ है तो ऑन कर लेना बैटरी परसेंटेज देखने के लिए। इसके बाद एक और कमाल का फीचर है, नोटिफिकेशन हिस्ट्री में आना है, ये ऑफ है तो इसको ऑन कर लेना, ये ऑफ है तो हम इसको सबसे पहले ऑन कर लेंगे। मैं पहले से इसको ऑन करके रखा हूँ। आपको कोई भी नोटिफिकेशंस आते हैं, जैसे आपने क्लियर किया तो यहाँ पर भी वो सेव हो जाते हैं। कमाल की बात एक और ये है, आपको व्हाट्सएप पर कोई भी मैसेज करके एवरीवन डिलीट करता है तो वो भी मैसेज आपको यहाँ पर दिखेगा। ये भी काफ़ी कमाल की बात होने वाली है। बस आपका मोबाइल डेटा या वाईफाई ऑन होना चाहिए, एक बार यहाँ पर वो नोटिफिकेशन रिसीव्ड होना चाहिए। एक बार यहाँ पर नोटिफिकेशन वो रिसीव्ड हो गया तो यहाँ पर भी वो सेव हो जाता है। बाद में आप आकर देख सकते हैं, चौबीस घंटे तक रहेगा वो। और एक स्टेप बैक आते हैं, आने के बाद आपको यहाँ पर आना है नोटिफिकेशन रिमाइंडर्स में। इस सेटिंग में आकर इसके ऊपर आप क्लिक करके यहाँ पर रिमाइंड एवरी आप तीन मिनट से लेकर पंद्रह मिनट तक कर सकते हैं। आपने पाँच मिनट कर लिया। Select apps to get reminders for, मतलब कौन से एप्लीकेशन से नोटिफिकेशन आने के बाद वो हर पाँच मिनट के बाद रिमाइंड होना चाहिए, उनको आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना। उन एप्लीकेशन को आपने सेलेक्ट कर लिया, इन एप्लीकेशन से आपको नोटिफिकेशन आते हैं, आपने नहीं देखा तो हर पाँच मिनट के बाद में आपको रिमाइंड करेगा, नोटिफिकेशन आया है चेक कर लीजिए बोलकर। तो चलिए बैक आते हैं और बैक आते हैं। जैसे हम सेटिंग्स में आते हैं दोस्तों, इस फोन की जैसे सेटिंग्स में आते हैं आपको नोटिफिकेशंस में आना है। उसके बाद यहाँ पर आना है नीचे एडवांस्ड सेटिंग्स में वापस से, और आना है इस तरह से नीचे ऐप आइकन बैजेस में आपको आना है। आप आ गए, आप डॉट पर क्लिक करेंगे तो कोई भी एप्लीकेशन से आपको नोटिफिकेशंस आते हैं तो उस एप्लीकेशन के ऊपर एक डॉट बताएगा बारीक सा, वो डॉट को देखकर आप पहचान सकते हैं इस ऐप से नोटिफिकेशन आया है बोलकर। इसके अलावा आप यहाँ पर नंबर करेंगे तो आपको कोई भी एप्लीकेशन से नोटिफिकेशंस आते हैं तो कितने नोटिफिकेशंस आए हैं वो क्वांटिटी बताएगा। एग्जाम्पल आपको व्हाट्सअप से पचास नोटिफिकेशंस आते हैं तो पचास बोलकर उस ऐप के ऊपर क्वांटिटी दिखेगा। अगले फीचर के लिए इस फोन पर क्लिक करके थ्री डॉट पर क्लिक करके सेटिंग्स में आएंगे। उसके बाद यहाँ पर रिकॉर्ड कॉल्स पर क्लिक करके यहाँ से ऑटो रिकॉर्ड कॉल्स को हम ऑन कर सकते हैं, कंफर्म कर सकते हैं। कॉल रिकॉर्डिंग के लिए आपको कोई भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन लेने की भी ज़रूरत आपको नहीं पड़ेगी, इस फोन में आपको मिलता है। तो चलिए बैक आते हैं, कॉल बैकग्राउंड पर आप क्लिक करके बैकग्राउंड भी चेंज कर सकते हैं, ये भी काफ़ी कमाल की बात है। आप लेआउट पर क्लिक करके सबसे पहली चीज़ तो इसका स्टाइल चेंज कर सकते हैं, ये देख लीजिए। उसके बाद बैक आएंगे तो यहाँ पर आप बैकग्राउंड पर क्लिक करके यहाँ पर प्लस पर क्लिक करके अपना फोटो वगैरह कुछ भी आप यहाँ पर रख सकते हैं। आप यहाँ पर जो भी सेट करके रखेंगे, फोटो वगैरह सेलेक्ट करेंगे तो कॉल आने के बाद वही बैकग्राउंड आता है फोटो का। तो चलिए ये आप करना चाहे कर लीजिए।
और बैक आते हैं और बैक आते हैं। उसके बाद आपको आना है इसी सेटिंग्स में, ब्लॉक नंबर्स में आपको आना है। ऊपर आपको दिखता होगा, आप इस ब्लॉक अननोन प्राइवेट नंबर्स को आप ऑन करेंगे तो जो नंबर आपके फ़ोन में सेव नहीं है उन नंबर से आपको कॉल ही नहीं आएंगे। ये लेडीज़ के लिए यूज़फुल फीचर हो सकता है क्योंकि उनको न्यू न्यू नंबर से बहुत सारे कॉल आते हैं, तो वो क्या करे, इस सेटिंग को ऑन करे। उसके बाद आप इसको ऑफ करके यहाँ पर नंबर को ब्लॉक करना चाहे तो आप कर सकते हैं। रिसेंट जो कॉल आए उनमें से नंबर लेकर ब्लॉक कर सकते हैं। कॉन्टैक्ट्स पर क्लिक करके अपने जो सेव कर किया है नंबर, वो नंबर आप यहाँ पर सेलेक्ट करके यहाँ पर ब्लॉक कर सकते हैं, ब्लॉक करना चाहे तो। चलिए बैक आते हैं, आपको कॉल अलर्ट्स एंड रिंगटोन में आना है। उसके बाद इन दोनों सेटिंग्स को ऑन करना। अब मान लो आप किसी को कॉल करते हैं तो जैसे वो कॉल रिसीव करता है और आप कॉल पर बात कर रहे हैं, जैसे कॉल कट हो जाता है, इन दोनों केसेस में आपका स्मार्टफोन स्लाइटली वाइब्रेट होता है। तो चलिए इसके बाद हम नीचे आएंगे, यहाँ पर है वाइब्रेट वाइल रिंगिंग, आप इसको ऑन करेंगे तो आपको कॉल आता है तो रिंगटोन के साथ में वाइब्रेट भी होगा आपका स्मार्टफोन। तो चलिए इसके बाद में यहाँ पर कीबोर्ड में टच करते वक्त में साउंड आना चाहिए, नहीं नहीं आना चाहिए तो इसको ऑफ कर सकते हैं, आना चाहिए तो इसको ऑन कर सकते हैं, और वाइब्रेट होना चाहिए नहीं कीबोर्ड में टाइप करते वक्त में होना चाहिए तो इसको ऑन कर सकते हैं, नहीं होना चाहिए तो इसको ऑफ कर सकते हैं, अपनी मर्जी के हिसाब से इसको कर लेना। तो चलिए बैक आते हैं, आपको आना है यहाँ पर आंसरिंग एंड एंडिंग कॉल्स, इस सेटिंग में आपको आना है। यहाँ पर है press volume up to answer calls, आप इसको ऑन करेंगे तो अब मान लो आपको कॉल आता है तो जो साउंड ज़्यादा करने वाला बटन है वॉल्यूम प्लस बटन, इसके ऊपर आप एक बार क्लिक करेंगे तो कॉल रिसीव हो जाता है। उसके बाद press side key to end calls, हम इस सेटिंग को ऑन करेंगे तो अब मान लो आप कॉल पर बात कर रहे हैं, आपको कॉल काटना है तो पावर बटन पर एक बार क्लिक कर देना, कॉल कट हो जाता है। तो चलिए आते हैं दोस्तों एक और स्टेप बैक। यहाँ पर है call display while using apps, मतलब आप एप्लीकेशंस को यूज़ कर रहे हैं कुछ भी, तो आपको कॉल आता है तो कैसा आना चाहिए, फुल स्क्रीन में आना चाहिए तो इसको सेट कर लेना, फुल स्क्रीन में आएगा। स्मॉल पॉपअप करेंगे तो इतना ऊपर पॉपअप आएगा, उसी से आप कॉल को डिक्लाइन कर सकते हैं और वहीं से आप कॉल को रिसीव भी कर सकते हैं। और यहाँ पर मिनी पॉपअप करेंगे तो एकदम छोटा सा पॉपअप आएगा, ये देख लीजिए एग्जाम्पल आपको यहाँ पर भी दिख रहा है। अगले फीचर के लिए हम आएंगे इस फोन के नोटिफिकेशन पैनल में और यहाँ पर इस तरह से आप स्लाइड करेंगे तो आपको यहाँ पर बहुत सारे बटन्स मिलते हैं। Do not disturb मिलता है, आप इसको ऑन करेंगे तो आपको कॉल मैसेज कुछ भी आते हैं तो आपको पता ही नहीं चलेगा, आपका स्मार्टफोन वाइब्रेट भी नहीं होगा और फोन की रिंगटोन भी नहीं बजेगी इस सेटिंग को ऑन करेंगे तो। इसके बाद यहाँ पर आपको मिलता है प्लस पर आप जैसे क्लिक करेंगे किड्स मोड मिलता है। मैं किड्स को पहले ही ले चुका हूँ, ये देख लीजिए। यहाँ पर मैं किड्स को जैसे नीचे लिया तो यहाँ पर आप इसको सेटअप कर सकते हैं, मैंने इसको पहले से सेटअप करके रखा है। और आप यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक करके एडिट होम स्क्रीन पर क्लिक करके यहाँ पर आपको फिंगरप्रिंट पैटर्न जो भी आपने सेट करके रखा है उसके उससे आपको अनलॉक करना पड़ेगा। उसके बाद आप आएंगे इस स्टेप में प्लस पर क्लिक करके अपने एप्लीकेशन इसमें और भी ऐड करके आप रख सकते हैं। यहाँ पर जो एप्लीकेशन को यूज़ करने की परमिशन आप बच्चों को देना चाहते हैं उन एप्लीकेशन को ही आप यहाँ पर सेलेक्ट करके रखेंगे, सेव बटन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर गिफ्ट के जैसा निकल कर आता है न्यू एप्लीकेशन, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो ये इस तरह से एप्लीकेशन निकल कर आता है। Back button, home button, menu button, कुछ भी आप क्लिक करेंगे तो कुछ भी नहीं होगा। और आप इसको निकालना चाहते हैं तो आप बैक बटन पर क्लिक कीजिए, आप फिंगरप्रिंट या पैटर्न पिन पासवर्ड आपने जो सेट करके रखा है लॉक स्क्रीन पर उसको अनलॉक करना पड़ेगा, तभी आप अपने रियल स्पेस में आ सकते हैं। ये बच्चों के हाथ में फ़ोन देते वक्त में इस तरह से करके देना, पूरा फ़ोन ही उनके कंट्रोल में मत देना। अगले फीचर के लिए आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं इस फोन में तो वॉल्यूम माइनस बटन जो साउंड कम करने वाला बटन है, इस बटन और पावर बटन दोनों बटन के ऊपर आप एक साथ इस तरह से प्रेस करेंगे तो स्क्रीनशॉट लग जाता है। और अगले फीचर के लिए अब मान लो आप दो एप्लीकेशंस को एक ही फ़ोन में, एक ही वक्त में, एक ही स्क्रीन में यूज़ करना चाहते हैं तो एक एप्लीकेशन ओपन करके मेनू बटन पर क्लिक करना है, उस ऐप के आइकन के ऊपर लॉन्ग टैप करना है, उसके बाद यहाँ पर open in split screen view इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। नीचे एक और स्क्रीन निकल कर आता है। इस तरह से आप दूसरा एप्लीकेशन भी ओपन करके यूज़ कर सकते हैं। ये देख सकते हैं ऊपर यूट्यूब है और नीचे यहाँ पर है फेसबुक, इस तरह से कर सकते हैं। और ऊपर वाला ऐप नीचे, नीचे वाला ऊपर, आप इस तरह से ये भी कर सकते हैं और ड्रैग करके इसको नीचे छोड़ेंगे तो चला जाता है। अगले फीचर के लिए अब मान लो आप दो एप्लीकेशन के बीच में काम कर रहे हैं, एक एप्लीकेशन ये है और दूसरा एप्लीकेशन ये है, तो आपको उस पहले वाले एप्लीकेशन में जाने के लिए इस मेनू बटन पर डबल क्लिक करना है, फास्ट डबल क्लिक करना है दो एप्लीकेशन के बीच में ट्रांसफर होने के लिए। और अगले फीचर के लिए आप इस कोई भी ऐप को ओपन करेंगे, उसके बाद मेनू बटन पर क्लिक करेंगे, उसके बाद यहाँ पर उस ऐप के आइकन के ऊपर लॉन्ग प्रेस करेंगे, उसके बाद ओपन इन पॉपअप व्यू पर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर पॉपअप में ओपन हो जाएगा। आप इसको रिसाइज कर सकते हैं, छोटा बड़ा कर सकते हैं, ये देख लीजिए आप इस तरह से इसको छोटा बड़ा करके रिसाइज करके कोई भी कोने में लगा सकते हैं, ये देख लीजिए। साथ में दूसरा एप्लीकेशन भी यूज़ कर सकते हैं और इसको भी आप यहाँ पर इस तरह से कर सकते हैं और इस कोने से इस कोने में इसको आप लेकर आ सकते हैं। एक बार इसके ऊपर क्लिक करके यहाँ से इसको निकाल भी सकते हैं। और अगले फीचर की बात करते हैं। इसके लिए आपको आना है इस फोन के सेटिंग्स में, आना है एकदम नीचे आना है इस तरह से। आने के बाद आपको यहाँ पर एडवांस्ड Features में आना है। आने के बाद आपको मोशंस एंड जेस्टर्स में आना है। लिफ्ट वेक को आप ऑन करेंगे तो अब मान लो आप लॉक करके कहीं भी फ़ोन को रखें तो जैसे फ़ोन को उठाकर हाथ में लेते हैं तो ऑटोमेटिक स्क्रीन ऑन हो जाता है। उसके बाद ये double tap to turn on screen, ये ऑफ है तो हम इस सेटिंग को ऑन करेंगे तो अब मान लो आप लॉक करके रखें इस तरह से फ़ोन को, तो आप लॉक स्क्रीन पर डबल टैप करेंगे तो ये स्क्रीन ऑन हो जाता है। उसके बाद double tap to turn off screen, ये ऑफ है तो हम इस सेटिंग को ऑन करेंगे तो अब मान लो आप लॉक करके रखना चाहते हैं फ़ोन को, तो जहां पर भी आपको होम स्क्रीन पर खाली जगह दिखता है वहां पर डबल टैप करना है, आपका स्मार्टफोन लॉक हो जाता है। अगले फीचर के लिए भी हम आएंगे इस फोन के सेटिंग्स में आएंगे, इस तरह से नीचे इसी एडवांस्ड Features में हम आएंगे, इसी मोशंस एंड जेस्टर्स में हम आएंगे। उसके बाद यहाँ पर keep screen on while viewing, मतलब आप जब तक स्क्रीन को देखते रहेंगे तो आपका स्क्रीन टाइम आउट नहीं होगा, आपका स्क्रीन का आपका स्क्रीन ऑन ही रहेगा, ये होगा। उसके बाद में हम यहाँ पर है alert when phone picked up, इस सेटिंग हम ऑन करेंगे तो अब मान लो आपको कॉल्स मैसेजेस बहुत सारे आए हैं, आपने नहीं देखा, कहीं भी आप फ़ोन को रखें तो जैसे फ़ोन को उठाकर आप हाथ में लेते हैं तो आपको अलर्ट करेगा, कॉल मैसेज आए हैं चेक कर लीजिए बोलकर, ये हो गया। उसके बाद यहाँ पर टर्न ओवर टू म्यूट, मतलब आपको कॉल आता है, आप कॉल रिसीव नहीं करना चाहते लेकिन रिंगटोन बज रहा है तो आपको क्या करना है, फ्लिप कर देना है फ़ोन को, तो रिंगटोन बजना बंद हो जाएगा लेकिन कॉल तो आता ही रहेगा, स्क्रीन पर कॉल तो रहेगा लेकिन रिंगटोन इतना ही म्यूट हो जाएगा। और नेक्स्ट कॉल आता है तो रिंगटोन आएगा, म्यूट फ्लिप करेंगे तो और रिंगटोन म्यूट हो जाएगा, ये आप कर सकते हैं। इसके बाद पिकअप फ़ोन टू कॉल, मतलब जैसे आप कान के पास लेकर जाते हैं फ़ोन को तो जो ऊपर टॉप में नंबर है उस नंबर को ऑटोमेटिक कॉल जाएगा। उसके बाद फिंगर सेंसर जेस्टर, हम इस सेटिंग को ऑन करेंगे तो जो पीछे फिंगरप्रिंट सेंसर है ना, इस सेंसर से आप है ना नोटिफिकेशन पैनल को कंट्रोल कर सकते हैं। ये देख लीजिए, और काफ़ी कमाल का है दोस्तों। अगले फीचर के लिए हम आएंगे दोस्तों इस फोन के सेटिंग्स में। यहाँ पर आपको डिस्प्ले सेटिंग में आना है। आने के बाद ये लाइट है आपको कर लेना है डार्क, तो पूरा फोन इस तरह से ब्लैक ब्लैक सा हो जाएगा। इसको ऑन करने के बाद आपकी आंखों को इफेक्ट भी नहीं पड़ता स्क्रीन का, और बैटरी भी कम कंज्यूम होती है। आप इसको Any Time ऑन करके यूज़ करना। मैं थोड़ी देर के लिए ऑफ करता हूँ वीडियो रिकॉर्डिंग करने के लिए। इसके बाद यहाँ पर एडेप्ट टू ब्राइटनेस को आप ऑन करेंगे तो जैसे आप नज़र अपने स्क्रीन की तरफ लेकर जाएंगे तो ब्राइटनेस ज़्यादा होगा, और आप बाजू करेंगे स्मार्टफोन को, नज़र हटाएंगे स्मार्टफोन की तरफ से तो ब्राइटनेस कम होता है। ये आप यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद एक और कमाल का फीचर ये है आई कंफर्ट शील्ड। आप इस सेटिंग को ऑन करेंगे तो डिस्प्ले का कलर कुछ इस तरह से हो जाता है वार्म, और इसके ऊपर आप क्लिक करके यहाँ से इसकी कैपेसिटी को ज़्यादा भी आप कर सकते हैं, कम करना चाहे कम भी कर सकते हैं। ये क्या है आपको मैं बताऊंगा। अब मान लो आप इसको ऑफ करके रात में स्मार्टफोन को यूज़ करते हैं तो आपकी आंखों में ब्लू लाइट्स जाते हैं। आपकी आंखों में ब्लू लाइट्स जाएंगे तो आपको नींद नहीं आएगी, आपकी नींद को किल करते हैं वो ब्लू लाइट्स। आप इसको ऑन करके रात में स्मार्टफोन को यूज़ करते हैं तो ब्लू लाइट्स फिल्टर होते हैं, आपकी आंखों में ब्लू लाइट्स नहीं जाते। आपकी आंखों में ब्लू लाइट्स नहीं जाएंगे तो आपको नींद आएगी टाइम टू टाइम। तो आप रोजाना रात में स्मार्टफोन को यूज़ करते हैं ऑन करना, यहाँ से आप इसको ऑफ करके यहाँ पर इसको सेट शेड्यूल पर क्लिक करके यहाँ से इसको शेड्यूल पर सेट कर सकते हैं। जैसे रात होती है ऑटोमेटिक ऑन हो जाएगा ये फीचर, जैसे सुबह होती है ऑटोमेटिक ऑफ हो जाएगा। आपको रोजाना भी ऑन ऑफ करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। यहाँ पर है फॉन्ट साइज एंड स्टाइल, आपको इस सेटिंग में आना है। आप फॉन्ट स्टाइल पर क्लिक करके आपके जो फॉन्ट्स है ना उसके स्टाइल को आप चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर आपको इनमें से जो अच्छा लगे यूज कर लेना, नहीं तो आप डाउनलोड फॉन्ट्स पर क्लिक करके और भी स्टाइलिश वाले फॉन्ट्स डाउनलोड करके अप्लाई कर सकते हैं। आप यहाँ पर जो फॉन्ट्स अच्छे लगते हैं इसको डाउनलोड करके अप्लाई करेंगे तो आपके पूरे फ़ोन के सेटिंग्स ही उसी फॉन्ट्स में बदल जाएंगे। तो, तो चलिए बैक आते हैं, इसी फॉन्ट साइज एंड स्टाइल में हम आएंगे। डिस्प्ले सेटिंग में आकर बोल्ट फॉन्ट आप करना चाहिए कर सकते हैं। बोल्ट आप ये देख लीजिए, इसको ऑन करने के बाद कुछ इस तरह से दिख रहे हैं, बोल्ट हो जाएंगे आपके फॉन्ट्स। ऑफ करने के बाद कुछ इस तरह से दिख रहे हैं, ये देख लीजिए, ये हो गया। उसके बाद अगर आपकी आंख कमज़ोर है, आपको ठीक से नहीं दिखता, तो यहाँ से आप इसको बड़ा करना चाहे बड़े कर सकते हैं। बाय डिफॉल्ट तो इतने इतने छोटे होते हैं फॉन्ट्स, ये देख लीजिए यहाँ पर इतने छोटे होते हैं। आप इसको बड़े करना चाहें तो आप इतने बड़े कर सकते हैं, ये आप यहाँ पर कर सकते हैं। अगर आपको ये आंख कमज़ोर है, आपको फॉन्ट्स अच्छे से नहीं दिखते तो आप बड़े कर सकते हैं। तो चलिए आता हूँ बैक। इसी डिस्प्ले सेटिंग में आने के बाद नीचे आएंगे, यहाँ पर आपको मिलता है स्क्रीन टाइम आउट। आप यहाँ पर मैक्सिमम तीस मिनट तक कर सकते हैं। आपने यहाँ पर दो मिनट कर लिया तो आपने फ़ोन को यूज़ करना बंद कर दिया है, लेकिन स्क्रीन ऑन है तो दो मिनट के बाद में ऑटोमेटिक स्क्रीन ऑफ हो जाएगा, आप नज़र हटाएंगे स्क्रीन से। तो, तो चलिए बैक आते हैं। यहाँ पर एड्स पैनल्स आपको मिलता है, आप इसको ऑन करेंगे तो यहाँ पर एक एड्स पैनल निकल कर आता है साइड में। इस तरह से आप स्लाइड करेंगे तो यहाँ पर एप्लीकेशन वगैरह निकल कर आते हैं, ये देख लीजिए। और आप थ्री लाइन पर क्लिक करके एडिट पर क्लिक करके यहाँ पर आप इनको निकाल कर है ना अपने मनपसंद के एप्लीकेशन ऐड करके रख सकते हैं। आप कुछ भी यूज़ कर रहे हैं अभी तो इस तरह से आप तुरंत स्लाइड करके यहाँ पर दूसरा एप्लीकेशन ओपन करके यहीं से यूज़ कर सकते हैं। ये हो गया दोस्तों। तो चलिए इसी सेटिंग्स में आकर, इसी डिस्प्ले सेटिंग में आकर आएंगे इस तरह से नीचे आपको यहाँ पर मिलता है नेविगेशन बार। इस सेटिंग में आपको आना है back button, home button, menu button को आप हाइड करके यूज़ करना चाहते हैं तो आप क्या करेंगे, सब जेस्टर्स पर हम क्लिक करके इसको आ, मतलब इस पर सेट करेंगे इसको तो बटन हाइड हो जाएंगे। आपको बैक आना है तो इस और इस साइड से आप बैक आ सकते हैं। और होम बटन क्लिक करना तो नीचे से बस इतना करना, मेनू बटन पर क्लिक करना है तो आप क्या करेंगे, नीचे से इस तरह से लॉन्ग प्रेस करेंगे तो ये एप्लीकेशन निकल कर आएंगे। यहाँ से आप इनको निकाल भी सकते हैं इस तरह से। अगले फीचर के लिए क्या करेंगे दोस्तों, इस फोन की सेटिंग्स में आएंगे और क्या करेंगे, तो चलिए इसके बाद इस डिस्प्ले सेटिंग में आएंगे और आएंगे इस तरह से नीचे साइड की, इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे। अब मान लो ये जो पावर बटन है ना, इसके ऊपर हम दो बार क्लिक करेंगे, फास्ट दो बार क्लिक करना है तो ये कैमरा ऐप ओपन हो जाता है। बाय डिफॉल्ट तो आपका कुछ इस तरह से रहता है। आप यहाँ पर कर सकते हैं इसको ओपन ऐप पर क्लिक करके अपना मनपसंद का एप्लीकेशन भी आप यहाँ पर ऐड करके रख सकते हैं। आप यहाँ पर जो एप्लीकेशन सेट करके रखेंगे तो आप पावर बटन पर दो बार क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट वो एप्लीकेशन ओपन हो जाता है कुछ इस तरह से। ये देख लीजिए। अगले फीचर की बात करने के लिए आएंगे दोस्तों हम इस फोन के सेटिंग्स में आएंगे इस तरह से नीचे आपको यहाँ पर मिलता है एडवांस्ड Features, आपको इस सेटिंग में आना है वापस से। उसके बाद वन हैंडेड मोड को हम ऑन करेंगे तो आप बस नीचे से इतना करेंगे तो छोटा हो जाएगा स्क्रीन। ये देख लीजिए, यूज़ कर सकते हैं। ये देख लीजिए, यहाँ पर डबल टैप करेंगे तो बड़ा हो जाएगा। आप एक हाथ से फ़ोन को यूज़ करते वक्त में ये यूजफुल हो जाता है। ये होगा। इसी एडवांस्ड फीचर सेटिंग में आने के बाद यहाँ पर नीचे आएंगे, यहाँ पर आपको मिलता है डुअल मैसेंजर, मतलब आपको यहाँ पर जो एप्लीकेशन दिखते हैं उनको आप दो एप्लीकेशन कर सकते हैं। यहाँ पर फेसबुक है, हम इसको ऑन करेंगे, इंस्टॉल करेंगे तो दो हो जाएंगे फेसबुक, दो दो अकाउंट्स आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। अगले फीचर की बात करते हैं, उसके लिए क्या करेंगे, इस फोन के सेटिंग्स में आएंगे, एकदम नीचे आएंगे। आने के बाद आपको यहाँ पर एक्सेसिबिलिटी में आना है। उसके बाद यहाँ पर है एडवांस्ड सेटिंग्स, इस सेटिंग में आपको आना है। यहाँ पर है फ्लैश नोटिफिकेशंस, इस सेटिंग में आकर कैमरा फ्लैश को ऑन कर लेना, स्क्रीन फ्लैश नोटिफिकेशन इसको भी ऑन कर लेना। यहाँ पर कैमरा फ्लैश नोटिफिकेशंस में आप आकर थोड़ा मैं बताता हूँ ये क्या है, मतलब जो पीछे फ्लैशलाइट है ना वो फ्लैशलाइट लगेगा इन एप्लीकेशन से नोटिफिकेशन आता है तो आप यहाँ पर वही एप्लीकेशन को सेलेक्ट कर लेना जो एप्लीकेशन से नोटिफिकेशन आने के बाद में जो पीछे फ्लैशलाइट है वो फ्लैशलाइट लगना चाहिए। उन एप्लीकेशन को आप यहाँ पर आ, कर सकते हैं सेलेक्ट। आपने सेलेक्ट कर लिया तो जो पीछे फ्लैशलाइट है वो फ्लैशलाइट लगेगा नोटिफिकेशंस आने के बाद में। ये होगा। उसके बाद स्क्रीन फ्लैश नोटिफिकेशंस, मतलब स्क्रीन फ्लैश करेगा अलग अलग कलर में। ये देख लीजिए, प्रीव्यू आपको बताता हूँ, ये देख लीजिए येलो है। आप यहाँ पर बहुत सारे आपको कलर्स मिलते हैं, जो कलर आपको अच्छा लगे वो कलर आप यहाँ पर सेट कर सकते हैं। और चलिए सेलेक्टेड ऐप्स पर क्लिक करके सेलेक्टेड ऐप्स सेलेक्ट कर लेना, उन एप्लीकेशंस को ही सेलेक्ट कर लेना जो एप्लीकेशन से नोटिफिकेशन आने के बाद में वो फ्लैश लाइट लगना चाहिए। आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया, नोटिफिकेशन आता है तो इस तरह से स्क्रीन भी फ्लैश करता है, ये आप कर सकते हैं। अगले फीचर की बात करने के लिए हम आएंगे इस फोन के सेटिंग्स में, आएंगे इस तरह से नीचे आपको लॉक स्क्रीन में आना है। उसके बाद यहाँ पर आपको बहुत सारे फीचर्स मिलते हैं लॉक स्क्रीन के रिगार्डिंग। नोटिफिकेशंस ओनली इस सेटिंग में आपको आना है। यहाँ पर है दोस्तों डिटेल्स ये है तो आप यहाँ पर आइकन ओनली कर लेना। यहाँ पर इसको हेड कंटेंट ये अनमार्क है तो इसको यहाँ पर ऑन कर लेना, हेड कंटेंट को मैसेज हाइड होगा और यहाँ पर आइकन ओनली इसको कर लेना। ये सेफ रहने के लिए, हैकिंग से बचने के लिए ये सेटिंग है, इसको ज़रूर करना दोस्तों, सबको छोड़ना, इसको सबसे पहले करना। तो चलिए अगले फीचर के लिए क्या करेंगे, शॉर्टकट है उसके ठीक नीचे इसी लॉक स्क्रीन सेटिंग में यहाँ पर लॉक स्क्रीन पर दो एप्लीकेशंस आपको दिखते हैं। आप लेफ्ट में क्या करना चाहे कर सकते हैं, कस्टमाइज भी आप यहाँ पर कर सकते हैं, राइट में क्या करना चाहे वो आप यहाँ पर कर सकते हैं। यहाँ पर लॉक स्क्रीन पर वो एप्लीकेशन सभी आपको दिखेंगे, ये देख लीजिए। इस तरह से आप ड्रैग करके ऊपर छोड़ेंगे इसको तो डायरेक्ट एप्लीकेशन ओपन हो जाता है, लॉक स्क्रीन से डायरेक्ट वही एप्लीकेशन में चला जाता है। दोस्तों अगले फीचर के लिए क्या करेंगे, होम स्क्रीन पर लॉन्ग प्रेस करते हैं और उसके बाद यहाँ पर वॉलपेपर एंड स्टाइल इस सेटिंग में हम आएंगे। उसके बाद माय वॉलपेपर्स में आपको आना है, कौन सा वॉलपेपर अच्छा लगता है उसको आप यहाँ पर सेट कर सकते हैं। एक स्टेप बैक आने के बाद आपको यहाँ पर मिलता है गैलरी। यहाँ पर आप अपने गैलरी में आ सकते हैं, इस पर क्लिक करके यहाँ से आप अपने गैलरी का फोटो सेलेक्ट करके रख सकते हैं लॉक या होम स्क्रीन पर। तो चलिए आपको यहाँ पर इस कलर पर क्लिक करके आप अपने यूआई का कलर चेंज कर सकते हैं। यहाँ से यहाँ पर आपको अभी फिलहाल तो ये कोई भी फीचर को ऑन करते हैं तो यहाँ पर अभी दिख रहा है ये ब्लू कलर। आप यहाँ पर अपने यूआई का कलर चेंज करेंगे यहाँ पर तो क्या होता है दोस्तों, वो अप्लाई करेंगे यूआई का कलर चेंज करके तो अभी देख लीजिए वो कलर में आ चुके हैं। इस तरह से आपको जो कलर अच्छा लगता है इसको आप यहाँ पर सेट कर सकते हैं यूआई के लिए। तो चलिए ये आप यहाँ पर करना चाहें कर लीजिए, और मैंने इसको और बदल लिया है। अगले फीचर के लिए क्या करेंगे, लॉन्ग प्रेस करते हैं होम स्क्रीन पर और यहाँ पर थीम्स पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपको बहुत सारे थीम्स मिलते हैं, जो थीम आपको अच्छा लगता है इसको डाउनलोड करके अप्लाई कर सकते हैं। आपको बोर होता है एक ही थीम से, एक ही लुक से आपको बोर होता है तो आप हर थोड़ी दिन के बाद थीम को बदल सकते हैं, दूसरा डाउनलोड करके अप्लाई कर सकते हैं, तो आपके पूरे फोन का लुक ही चेंज हो जाता है। आपको बहुत सारे यहाँ पर आपको थीम्स मिलते हैं। अगले फीचर के लिए क्या करते हैं, लॉन्ग प्रेस करते हैं, सेटिंग के आइकन पर क्लिक करते हैं। उसके बाद होम स्क्रीन लेआउट है, मतलब आप यहाँ पर होम स्क्रीन ओनली करेंगे, अप्लाई करेंगे तो सारे एप्लीकेशंस आपको होम स्क्रीन पर ही मिलेंगे, यहाँ पर होम स्क्रीन पर ही मिलेंगे। इस तरह से सब अप करने के बाद एप्लीकेशंस नहीं आते। आप इसी लॉन्ग प्रेस करके सेटिंग्स में आकर इसी होम स्क्रीन लेआउट में आप आकर होम एंड ऐप स्क्रीन करेंगे तो इस तरह से स्वाइप अप करने के बाद एप्लीकेशंस आते हैं, ये देख लीजिए। इसके अलावा एक और फीचर आपको मैं बताऊंगा, लॉन्ग प्रेस करना होम स्क्रीन पर, विजिट्स पर क्लिक करके यहाँ पर आपको डिवाइस केयर में आना है, इस एरो मार्क के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको इसको लॉन्ग प्रेस करके इस तरह से ड्रैग करके ऊपर ले लेना है, होम स्क्रीन पर लेना है। मैं इसको पहले से ले चुका हूँ, एक मैं निकालता हूँ। यहाँ पर ये क्या है, आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपका स्मार्टफोन और भी स्पीड चलता है। कभी कभी आपका स्मार्टफोन लैग करता है, स्लो चलता है, तो आप इस पर क्लिक करना है आपको, तो और आपका स्मार्टफोन स्पीड चलता है, फास्ट चलता है। अगले फीचर के लिए क्या करेंगे, लॉन्ग प्रेस करेंगे होम स्क्रीन पर, होम सेटिंग्स में आएंगे और आएंगे इस तरह से नीचे। यहाँ पर है शो ऐप Screen button on home screen, आप इस सेटिंग को ऑन करेंगे तो यहाँ पर एक बटन निकल कर आता है, इसके ऊपर आप क्लिक करके ये ऐप्स को ओपन कर सकते हैं। अगले फीचर के लिए क्या करेंगे, होम स्क्रीन पर लॉन्ग प्रेस करते हैं, होम सेटिंग्स में आते हैं और आते हैं नीचे हाइड ऐप्स, मतलब यहाँ से आप एप्लीकेशंस को हाइड करना चाहें एप्लीकेशंस को भी हाइड कर सकते हैं। कौन से एप्लीकेशन को हाइड करना चाहिए उसको सेलेक्ट कर लेना, डन पर क्लिक करना और वो एप्लीकेशन को हम यहाँ पर ढूंढेंगे, नहीं मिलेगा। अभी आपको निकालना है तो उसी सेम सेटिंग में हम आएंगे, लॉन्ग प्रेस करके होम स्क्रीन पर होम सेटिंग्स में आएंगे, यहाँ पर हाइड ऐप्स में आएंगे, इसको माइनस करके डन पर क्लिक करेंगे तो जो एप्लीकेशन को आपने अनहाइड किया था वो यहाँ पर वो आएगा। यहाँ पर देख लीजिए दोस्तों, यहाँ पर निकल कर आएगा। तो चलिए अगले फीचर के लिए इस नोटिफिकेशन पैनल में आना है। इस तरह से हम नीचे आएंगे, यहाँ पर ये, ये जो आपको ब्राइटनेस जो कंट्रोलर है ये नहीं दिख रहा है तो आप क्या करेंगे, नीचे इस तरह से क्लिक करेंगे, थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर क्विक पैनल लेआउट पर हम क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर ब्राइटनेस कंट्रोल पर आप क्लिक करके यहाँ पर इस तरह से तो इसको आप यहाँ पर शो ऑलवेज पर इसको सेट कर लेना, तो यहाँ पर वो निकल कर आएगा ब्राइटनेस कंट्रोलर, ये यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पर जो कैमरा के पास पंच होल में जो लाइटिंग है जो ग्रीन कलर में आपको दिख रहा है, ये कैसे सेट करें आपको मैं बताऊंगा। इसके लिए आपको इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है, रिंग रिंग एपीके। ये देख लीजिए आप प्ले स्टोर में आपको ये नहीं मिलेगा, आपको क्रोम ब्राउजर में सर्च करना है रिंग रिंग एपीके। आप सर्च करेंगे तो बहुत सारे वेबसाइट्स में आपको ये एप्लीकेशन मिलता है। ये एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना, डाउनलोड करके ओपन करना है, ओपन करके सारे परमिशन देना है। जैसे आप सारे परमिशन देंगे तो आप आएंगे इस स्टेप में, ये ऑफ रहता है, सबसे पहले यहाँ से इसको ऑन कर लेना है। ये कंट्रोलर है, इस कंट्रोलर से आप इसको छोटा बड़ा कर सकते हैं। ये बड़ा रहता है रिंग, आप यहाँ से इसको पूरा कम करेंगे तो ये छोटा हो जाता है। और ये कंट्रोलर है, इस कंट्रोलर से आपको अपने कैमरा के पास लेकर जाना है इस रिंग को, ये होगा। उसके बाद आप ये इस पर आप क्लिक करेंगे, यहाँ पर बाय डिफॉल्ट तो कुछ इस तरह से रहता है। आपको क्या करना है, सेगमेंट कलर पर क्लिक करके सिंगल कलर को सेलेक्ट करके इस पर क्लिक करके प्री सेट पर क्लिक करके आप जो कलर सेट करना चाहते हैं वो कलर को यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे और इसके ऊपर क्लिक करके प्री सेट पर क्लिक करके वही कलर को एक और बार यहाँ पर हम सेलेक्ट करेंगे, ओके पर क्लिक करेंगे तो इस तरह से वो सेट हो जाता है। अगले फीचर के लिए क्या करेंगे दोस्तों, होम स्क्रीन पर लॉन्ग प्रेस करेंगे, सेटिंग्स पर क्लिक करेंगे, आएंगे इस तरह से नीचे, यहाँ पर swipe down for notification panel, ये ऑफ है तो हम इस सेटिंग को ऑन करेंगे। अभी आपको नोटिफिकेशन पैनल निकालना है तो ऊपर से खींचने की आपको जरूरत नहीं, नीचे से बस इतना करना, ये निकल कर आता है। दोस्तों यहाँ पर अगले फीचर की बात करते हैं। इसके लिए आपको आना है इस फोन के सेटिंग्स में, इसके बाद आना है इस तरह से नीचे, आपको यहाँ पर बायोमेट्रिक एंड सिक्योरिटी में आना है। इस सिक्योरिटी सेटिंग में हम जब आते हैं और आना है इस तरह से आपको नीचे, यहाँ पर और नीचे आना है, यहाँ पर अदर सिक्योरिटी सेटिंग्स में आपको आना है। उसके बाद यहाँ पर एकदम नीचे आना है, आपको यहाँ पर मिलता है पिन विंडोज़, ये ऑफ है तो इस सेटिंग को हम ऑन करेंगे। ये क्या है आपको मैं बताऊंगा। अब मान लो आपका स्मार्टफोन कोई भी मांगता है, कॉल करता हूँ बोलकर, बाद में वो कॉल करके दूसरा कोई भी एप्लीकेशन ओपन करके बैठ जाता है। ये प्रॉब्लम आपके साथ होती है तो आप क्या करेंगे, कॉल करता हूँ बोलकर स्मार्टफोन मांगता है ना, तो आपको यहाँ पर फ़ोन पर क्लिक करके यहाँ पर मेनू बटन पर क्लिक करके यहाँ पर उस ऐप के आइकन के ऊपर लॉन्ग टैप करना है। उसके बाद आपके यहाँ पर पिन दिस ऐप पर आपको क्लिक कर देना है, ओके पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर इस तरह से आप जो एप्लीकेशन सेट करके रखेंगे, जो एप्लीकेशन इस तरह से आप सेट करके देंगे, वो एक ही एप्लीकेशन वो इस तरह से यूज़ कर सकता है। इसके अलावा कोई भी दूसरा एप्लीकेशन वो ओपन नहीं कर सकता। Back button, home button, menu button पर क्लिक करेंगे <clears throat> तो ये बैक भी नहीं आ सकता। इसको निकालने के लिए क्या करेंगे, आपने भी लिया स्मार्टफोन को तो यहाँ पर बैक और मेनू दोनों बटन के ऊपर एक साथ लॉन्ग प्रेस करेंगे। उसके बाद आपको अनलॉक करना है, जो लॉक स्क्रीन है, फिंगरप्रिंट, पैटर्न, पिन, पासवर्ड आपने जो सेट किया है उसे आपको अनलॉक करना है। अनलॉक करने के बाद ही आप दूसरा एप्लीकेशन इस तरह से ओपन कर सकेंगे, इससे पहले आप ओपन नहीं कर सकते। और अगले फीचर के लिए यहाँ पर दो उंगलियों से पिंच करेंगे या होम स्क्रीन पर लॉन्ग प्रेस करेंगे, चलेगा। उसके बाद यहाँ पर आपको सेटिंग के आइकन पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर ऐप स्क्रीन ग्रिड, मतलब ये जो स्क्रीन है ना यहाँ पर ये पेज, इसकी पेज की साइज़ को आप बड़ा छोटा कर सकते हैं। और इसके अलावा और अगले फीचर के लिए हम नीचे आएंगे, add new app to home screen, इस सेटिंग को हम ऑन करेंगे तो कोई भी नया एप्लीकेशन आप डाउनलोड कर लेते हैं तो यहाँ पर वो सारे एप्लीकेशन में तो आ जाएगा नया एप्लीकेशन, लेकिन यहाँ पर इस होम स्क्रीन पर भी आएगा इस सेटिंग को ऑन करने के बाद में। और अगले फीचर की बात करने के लिए आते हैं लॉन्ग प्रेस करके सेटिंग्स में और आते हैं इस तरह से नीचे। यहाँ पर है रोटेट टू लैंडस्केप मोड, ये ऑफ है तो हम इस सेटिंग को ऑन करेंगे तो आप जैसे फोन को रोटेट करते हैं तो स्क्रीन जो आपका है ना वो उसी तरह रोटेट हो जाता है। अगले फीचर की बात करने के लिए हम आएंगे दोस्तों इस फ़ोन के सेटिंग्स में। सेटिंग्स में आकर एकदम नीचे आएंगे, यहाँ पर आपको मिलता है एक्सेसिबिलिटी, आपको इस सेटिंग में आना है। उसके बाद यहाँ पर विजिबिलिटी इन्हांसमेंट में आपको आना है। यहाँ पर आपको मिलता है हाई कॉन्ट्रास्ट फॉन्ट्स, मतलब आप इसको ऑन करेंगे तो आपके फॉन्ट्स जो है ना वो कॉन्ट्रास्ट में ओपन हो जाएंगे, कॉन्ट्रास्ट में बदल जाएंगे। ये देख सकते हैं, ऑफ करूंगा तो कुछ इस तरह से दिख रहे हैं आपके फॉन्ट्स, ऑन करूंगा तो कुछ इस तरह से दिखते हैं। उसके बाद यहाँ पर हाई कॉन्ट्रास्ट कीबोर्ड, मतलब यहाँ पर बाय डिफॉल्ट तो आपके कीबोर्ड कुछ इस तरह से होंगे, ये देख लीजिए, ये इस तरह से आपका कीबोर्ड रहता है बाय डिफॉल्ट। आप इस सेटिंग को ऑन करेंगे तो इस तरह से हो जाएगा। इसके अलावा आपको ये चाहिए तो ये, ये चाहिए तो ये, ये चाहिए तो ये, आपको कोई भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन लेने की भी ज़रूरत नहीं। तो ये थे दोस्तों इसी Samsung Galaxy A21s smartphone के आपको मैंने बता दिया 60 से ज़्यादा न्यू फीचर्स तीन साल के बाद वीडियो बनाकर तीन साल तक वेट किया इसका। आपको इनमें सबसे अच्छा कौन सा फीचर लगा नीचे कमेंट्स में बता देना। ये वीडियो देखने से पहले एक बार इस स्मार्टफोन को अपडेट कर लेना। आप मिलते हैं हमसे एक और नए वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, अस्सलाम वालेकुम।